Hello friends, welcome to my channel sheetu Patel tips for women. और फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे मखाना के फ़ायदों के बारे में, जो कि जोड़ों के दर्द और गठिया जैसे रोगों को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। फ्रेंड्स, मखाने के बारे में हम सभी जानते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। फ्रेंड्स, इसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है और इसका सेवन करने से आपके जो जोड़ों का दर्द है और गठिया जैसे रोगों की जो समस्या है वो दूर होती है। इस तरीके के मरीजों को मखाने का सेवन ज़रूर करना चाहिए, ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। फ्रेंड्स, यदि आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो इसके लिए आप तीन से चार दाने यदि रोज़ाना मखाने के खाते हैं तो इससे आपके जोड़ों का दर्द दूर होगा और जोड़ों के दर्द जैसी समस्याएं आपको आगे जाकर नहीं होंगी। इसके साथ ही फ्रेंड्स, जिन लोगों को गठिया रोग जैसी समस्या है उन लोगों को भी इसका सेवन करना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप चाहें तो रात के समय पे गर्म दूध में मखाना डालकर पी सकते हैं। इसको पीना भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। इससे आपको अच्छी नींद आएगी और जोड़ों के दर्द की समस्या में आपको काफ़ी राहत मिलेगी। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा गर्म दूध आपको नहीं पीना है। पहले आप इसे गर्म करके इसको डाल दीजिए और जब ये थोड़ा सा गीला हो जाता है इसके बाद दूध को हल्का गुनगुना ही आप पीजिए। बहुत ज़्यादा गर्म दूध पीना भी आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इस दो तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसका सेवन करना आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। फ्रेंड्स, जिन लोगों को हड्डियों से रिलेटेड समस्या है उन लोगों के लिए भी मखाने का सेवन करना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स, जोड़ों के दर्द को दूर करने के लिए आप दो तरीके से सुबह खाली पेट तीन से चार दाने मखाने का सेवन कीजिए और रात में सोते समय तीन से चार दाने आप दूध में मिलाकर इसको पीजिए, ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। गठिया जैसे रोगों को दूर करने में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को जरूर ऑन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।